दोस्तों इंडिया में भी डे बाय डे आईफोन्स का क्रेज बढ़ता जा रहा है। बहुत सारे लोग आईफोन पे शिफ्ट कर रहे हैं और आपको पता होगा आईफोन में आप डुअल सिम यूज कर सकते हैं, एक फिजिकल सिम और एक Esim. सो अगर आप अपने फिजिकल सिम को Esim में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं। वैसे ऑलरेडी हमने चैनल पर वीडियो डाली हुई है, जियो कस्टमर, एयरटेल कस्टमर और वोडाफोन आइडिया कस्टमर, तीनों के लिए हमने वीडियो डाली हुई है कि कैसे आप फिजिकल सिम को Esim में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन वो वाली वीडियोज फोर सिम के लिए थी। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप एयरटेल की 5G SIM physical SIM को Esim में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। और अगर आप जियो के कस्टमर हैं तो जल्दी आपको जियो की वीडियो भी मिल जाएगी। आज की वीडियो में हम एयरटेल के 5G physical SIM को Esim में कन्वर्ट करने वाले हैं और चाहे फिर आपके पास प्रीपेड हो या फिर पोस्टपेड हो, दोनों का प्रोसेस सेम होने वाला है। सो गाइस चलिए स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस देख लेते हैं कि कैसे आपको कन्वर्ट करना है। तो Esim में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहला स्टेप है कि आपको Esim स्पेस अपनी ईमेल आईडी जो आपके सिम के साथ रजिस्टर है उसको वन टू वन पे सेंड कर देना है। सेंड करने के बाद आपको ये वाला मैसेज मिल जाएगा और अगर आपकी ईमेल आईडी रजिस्टर नहीं है तो आप अपनी ईमेल आईडी को बहुत ही आसानी से रजिस्टर कर सकते हो। आप इनकी थैंक्स एप्लीकेशन से रजिस्टर कर सकते हो, साथ ही साथ इनके कस्टमर केयर को आप कॉल कर लीजिए और वहां से आप अपनी ईमेल आईडी रजिस्टर करवा लीजिए। उसके बाद Esim स्पेस अपनी registered email ID one two one पे सेंड कर दो। उसके बाद आपको ये वाला मैसेज आ जाएगा जहां पे आपको रिप्लाई करना है। 60 सेकंड के अंदर अंदर आपको वन टाइप करके रिप्लाई कर देना है। उसके बाद आपको ये वाला मैसेज आ जाएगा कि आपको आपके नंबर पे एयरटेल की तरफ से कंफर्मेशन कॉल आने वाली है। उस कॉल को पिक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने वो वाली कॉल मिस कर दी तो आपका प्रोसेस नहीं हो पाएगा। अगर आपने एक बार मिस कर दी तो दो तीन बार वो कॉल करते हैं, दो तीन बार अगर आप मिस कर देते हैं तो आपको कॉल आ जाएगी, लेकिन अगर आपका कॉल नहीं लग पाया तो आप इस प्रोसेस को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। सो मेक श्योर कर लीजिए कि आपके फ़ोन में रिचार्ज है, मतलब इनकमिंग आ रही है और आपका नेटवर्क भी ठीक ठाक है। उसके बाद आप ये कॉल आएगी तो इस कॉल को आप रिसीव कर लीजिए। रिसीव करने के बाद यहाँ पे आपको अपना कंसेंट देना है, मतलब एक दो या कुछ भी प्रेस करवाएंगे वो येस करने के लिए, तो आपको येस प्रेस कर देना है। उसके बाद आपको ये वाला मैसेज आएगा, फाइनल मैसेज होगा, इसमें आपको सारी डिटेल्स होगी कि आपका मोबाइल नंबर ये है और आपका Esim दो घंटे में एक्टिवेट हो जाएगा और आपको आपकी ईमेल आईडी पे क्यूआर कोड आने वाला है, उस क्यूआर कोड को आपको स्कैन करना होगा। तो आपको अपनी अपनी ईमेल आईडी पे आ जाना है जो आपने रजिस्टर्ड है, उस वाली ईमेल आईडी को आप ओपन कर लीजिए, दूसरे डिवाइस में ओपन कर लीजिए। अगर आपके पास कंप्यूटर वगैरह है तो वहाँ पे ओपन कर लीजिए, नहीं तो दूसरे फ़ोन में आप अपनी ईमेल आईडी को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको, अगर आप आईफोन यूज़ कर रहे हैं तो सेटिंग में आ जाना है। सेटिंग में यहाँ पे आपको मोबाइल डेटा मिल जाएगा, मोबाइल डेटा पे आपको टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपको ऐड Esim का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर आपको टैप कर देना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहला ऑप्शन है कि अगर आपके पास पहले से किसी आईफोन में Esim है तो उसको ट्रांसफ़र कर दीजिए। दूसरे वाला है स्कैन क्यूआर कोड, दूसरे वाले पे आपको टैप कर देना है और यहाँ पे आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। आप ईमेल आईडी में जाइए, यहाँ पे आपको एक क्यूआर कोड होगा, उस क्यूआर कोड को स्कैन कर दीजिए। स्कैन करते ही ऑटोमेटिक आपका Esim रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएगा, आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद नेक्स्ट करने के बाद आप अपने मतलब जो भी प्राइमरी नंबर रहने वाला है उसको सेट कर दीजिए, मोबाइल डाटा किस पे चाहते हैं वो सेट कर दीजिए, जो बेसिक सेटिंग्स है वो आप सेट कर दीजिए। उसके बाद आपका दो घंटे के अंदर अंदर फिजिकल सिम डीएक्टिवेट हो जाएगा और Esim में आपके नेटवर्क आ जाएंगे। उसके बाद अपने फिजिकल सिम को निकाल के फेंक दीजिए और Esim आपका चलता रहेगा। ये प्रोसेस 5G और 4G दोनों के लिए सेम है। सो अगर आपके पास 5G SIM है तो भी आप कर सकते हैं, 4G SIM है तो भी आप कर सकते हैं, दोनों के लिए प्रोसेस सेम ही होने वाला है। और अगर आप जियो के कस्टमर हैं तो उसका प्रोसेस थोड़ा सा डिफरेंट होता है, उसके लिए हम जल्दी चैनल पे वीडियो लेके आने वाले हैं, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपके फिर भी कोई क्वेश्चंस रह जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, डेफिनेटली हम उसका रिप्लाई करेंगे। लेकिन अगर आपने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को फॉलो करा है तो आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं रहने वाला है, बहुत ही ईजिली आप फिजिकल सिम को Esim में कन्वर्ट कर पाओगे। सो गाइस यही था इस वीडियो में। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस टाइप का अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पे मिलता रहेगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए hashtag okay bye and be safe.